आपको कितनी भी पुरानी से पुरानी कब्ज़ यानी कॉन्स्टिपेशन की समस्या हो, आज की वीडियो में बताए जाने वाला जो ये प्राणायाम है जिसका नाम है सूर्यभेदन प्राणायाम। सूर्य मीन्स सन, भेदन मीन्स भेदना, एक तरफ से दूसरी तरफ, जैसे सुई में धागा डालते हैं ना, उसी तरीके से। तो आज की वीडियो में आपको देखने के लिए मिलेगा इस प्राणायाम का अभ्यास स्टेप बाय स्टेप, कैसे सांस लेनी है, कितनी सांस लेनी है, किस नॉस्ट्रल से सांस लेना है, किस नॉस्ट्रल से सांस छोड़ना है। और इस प्राणायाम को मैं तीन भाग में डिवाइड करके बताऊंगी, क्योंकि हर एक इंसान के सांस लेने और छोड़ने की जो क्षमता है वो एक जैसी नहीं रहती। तो सिंपल शुरुआती दौर से, मतलब बिगनर्स के लिए शुरुआत करके इसको थोड़ा सा और चैलेंजिंग बनाएंगे ताकि आप स्टेप बाय स्टेप इस प्राणायाम को समझ सकें और कोई भी कंफ्यूजन ना रह सके। तो इन सारे स्टेप्स को अच्छी तरीके से समझने के लिए वीडियो को अंत तक देखिएगा। चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं शहीदा आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने YouTube channel yoga with Shaheeda में। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? सबसे पहले जान लेते हैं इस प्राणायाम का अगर आप अभ्यास करते हैं तो आपको क्या क्या लाभ मिलेंगे। घेरंड संहिता के अनुसार अगर आप इस प्राणायाम का अभ्यास करते रहते हैं तो बुढ़ापा आपके आसपास नहीं आएगा, यानी एंटी एजिंग का काम करेगा। बल्कि इस प्राणायाम का अभ्यास जब आप करते हैं तो आपके शरीर में एक तरीके की ऊर्जा या गर्मी आप महसूस कर सकते हैं। इस गर्मी के कारण ही जो हमारी जठर अग्नि है, जो हमारी डाइजेस्टिव फायर है, वो इम्प्रूव होती है और मेटाबॉलिज्म इम्प्रूव होती है, जो मदद करती है इस गर्मी के कारण ही हमारे शरीर हमारे शरीर को ऊर्जावान करने में और साथ ही जो पुरानी से पुरानी कब्ज़ की आपकी समस्या है उसको दूर करने में। साथ ही उन लोगों को इसका अभ्यास ज़रूर करना चाहिए जो पूरा दिन बहुत लेज़ी महसूस करते हैं, सुस्त महसूस करते हैं, उनके शरीर में एनर्जी नहीं रहती और बहुत डिप्रेस रहते हैं, मानसिक तनाव बहुत ज़्यादा रहता है, तो आपको इस प्राणायाम का अभ्यास अवश्य करना चाहिए। अब आइए सीखते हैं इस प्राणायाम का अभ्यास कैसे करेंगे। सबसे पहले तो जब भी आप प्राणायाम का अभ्यास करें तो आपके बैठने की पोजीशन जो है वो बहुत सही होनी चाहिए। अगर आपको घुटने में दर्द है, बुजुर्ग हैं, तो आराम से आप अपनी कुर्सी में बैठ के इसका अभ्यास करें। और अगर आपको ऐसी कोई समस्या नहीं है तो आराम से आप क्रॉस लेग पोजीशन या वज्रासन में बैठ के इसका अभ्यास कर सकते हैं। तो आप बैठने के लिए इस तरीके से सुख आसन या इजी पोज में बैठ जाएं। और अगर आपके घुटने में कोई भी दर्द नहीं है, टेंशन नहीं है, एंकल्स भी ओके हैं, तो फिर आप वज्रासन में ज़रूर बैठ के इसका अभ्यास करें। इससे भी जब आप वज्रासन में बैठ के इसका अभ्यास करेंगे तो ये भी आपको मदद करेगी आपकी सीवियर जो कॉन्स्टिपेशन की समस्या है उससे निजात देने में। तो इस तरीके से आपने राइट पैर को घुटने से मोड़ लिया, जिससे काफ पर अच्छा दबाव पड़ा। इससे क्या होगा कि पैर जब आप मोड़ के बैठे हैं ना, तो ब्लड सर्कुलेशन आपकी एब्डोमिनल रीजन की तरफ बहुत अच्छी तरीके से होता है। इस तरीके से वज्रासन में बैठेंगे, दोनों घुटनों को जोड़े हुए, दोनों उंगलियों, पैर की जो बड़े अंगूठे उनको जोड़े हुए, एड़ियों को बाहर रखते हुए और कमर गर्दन को ऐसे सीधे करके बैठेंगे। सबसे पहले अपनी विष्णु मुद्रा आपने अडॉप्ट कर ली और अपने लेफ्ट नॉस्ट्रिल को अपनी रिंग फिंगर और लिटिल फिंगर से ऐसे बंद कर लिया। <clears throat> अब सांस ले रहे हैं अपनी राइट नॉस्ट्रिल से, वन टू थ्री फोर। अब अपनी राइट नॉस्ट्रिल को बंद कर दें और लेफ्ट नॉस्ट्रिल से सांस छोड़ें, वन टू थ्री फोर। ठीक है, इतना करना है, यानी राइट से सांस लेंगे और इसको लेफ्ट से सांस को छोड़ देंगे। सूर्य नाड़ी यानी राइट नॉस्ट्रिल, पिंगला नाड़ी से सांस ली और इसको चंद्र नाड़ी यानी लेफ्ट नॉस्ट्रिल से सांस को धीरे धीरे छोड़ देंगे। इसका अभ्यास मैं आपको पांच राउंड करके बता रही हूँ। ये जो बोल बोल के नंबर की काउंटिंग है ये सिर्फ आप समझ जाएं इसलिए बता रही हूँ कि आपकी सांसें कितनी लंबी लें, कितनी छोड़ी लें, छोटी लें। जब आप इसका अभ्यास करें तो आपको इस तरीके की काउंटिंग करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। अब चलिए पांच राउंड मेरे साथ अभ्यास कीजिए। अपनी राइट से सांस लें, one two three four, close your right, exhale left, one two three four, inhale right, one two three four, exhale left, one two three four. सांस लें राइट से तीन बार और बंद कर ले दोनों नासिकाओं को और लेफ्ट से सांस छोड़ें धीरे धीरे। फिर से राइट से सांस ले दो बार और और फिर लेफ्ट से सांस को धीरे धीरे छोड़ दें। एक बार और राइट से सांस लें और लेफ्ट से सांस को छोड़ दें। अब हाथ को घुटने के ऊपर ड्रॉप कर दें। तो इस तरीके से मैंने पांच मर्तबा इसका अभ्यास किया। अब इसका अभ्यास जब आप करें तो ध्यान दें कि सांस बहुत धीरे धीरे लेनी है। जब मैं आज सांस ले रही थी, छोड़ रही थी, ऐसा तो नहीं हुआ कि मैंने जोर से खींचा, ऐसे तो नहीं किया। तो आपको ये ध्यान देना है कि जितनी धीरे धीरे आप सांस ले सके, जितनी धीरे धीरे आप सांस छोड़ सके, वैसे अभ्यास कीजिए। तो पहले के कुछ हफ्ते, एक या दो हफ्ते सिर्फ इसी तरीके से ratio one is to two का रखिएगा, इसी रेशियो में अभ्यास कीजिए। अगर आप फोर काउंट तक सांस लेना, फोर काउंट तक सांस लेने में कंफर्टेबल हो गए तो थोड़ा फिर कुछ दिनों के लिए पाँच काउंट तक सांस लेना, पाँच काउंट तक सांस छोड़ना, छः काउंट तक सांस लेना, छः काउंट तक सांस लेना, यानी ratio one is to one का ही रखिए और इसी रेशियो में प्रैक्टिस कीजिए। <clears throat> अब हम सेकेंड लेवल की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। इसमें हम ratio one is to two का कर रहे हैं, यानी हम फोर काउंट तक सांस ले रहे हैं राइट नॉस्ट्रल से और इसको लेफ्ट नॉस्ट्रल से जब सांस छोड़ेंगे तो हम इसको एट काउंट तक छोड़ेंगे। अगर आपसे इतना ना हो पाए तो थ्री काउंट तक सांस लीजिए और सिक्स काउंट तक सांस छोड़िए। हम्म ratio one is to two के साथ। फिर से इस तरीके से आपने विष्णु मुद्रा लगा ली और अपनी लेफ्ट नॉस्ट्रल को बंद कर लिया, राइट नॉस्ट्रल से सांस छोड़ रहे हैं। पांच राउंड इसका भी अभ्यास मैं आपको कर रहे करके दिखला रही हूँ। जब भी आप अभ्यास करें पाँच से दस मिनट ज़रूर अभ्यास करें। सांस लें अपनी राइट से, वन टू थ्री फोर। सांस लेने के बाद अपनी राइट को बंद करें, लेफ्ट से सांस छोड़ें। One two three four five six seven eight. वापस से राइट से सांस लें, one two three four. Exhale left, one two three four five six seven eight. Inhale right, close right, exhale left. बहुत धीरे धीरे आराम आराम से जितनी लंबी देर सांस छोड़ सके छोड़े। Inhale right two more times, exhale left, one two three four five six seven eight. एक बार और, inhale right and exhale through your left, one two three four five six seven eight. आंखों को बंद रखें, हाथ को घुटने के ऊपर ड्रॉप कर दें। तो आपने देखा जब मैं अभ्यास कर रही थी तो ऐसा नहीं हो रहा था कि मैं कंधे को उठा रही थी या ऐसे ड्रॉप कर रही थी या कि मेरे चेहरे का एक्सप्रेशन चेंज हो रहा था या कि मैं नाक पर बहुत ज़ोर लगा रही थी। जितने आसानी से आप सांस ले सकते हैं, जितनी आसानी से आप सांस छोड़ छोड़ सकते हैं, उतनी आसानी से अभ्यास करना है। हमेशा ध्यान रखिए कि आपकी प्रैक्टिस में स्थिरता हो और आपकी प्रैक्टिस में आप कंफर्टेबल हो, सुख महसूस करते हो, वही योग का अभ्यास है। अब हम बढ़ रहे हैं तीसरे स्टेप की तरफ। अब इस तीसरे स्टेप में हम ब्रेथ को रिटेन करने की भी कोशिश करेंगे। बहुत से लोगों के लिए ये पॉसिबल नहीं होता कि वो ब्रेथ को रिटेन कर पाएँ, तो अब हम ब्रेथ की रिटेंशन सीखेंगे। ब्रेथ की रिटेंशन यानी कुंभक। तो अब हम जो रेशियो प्रैक्टिस कर रहे हैं वो four count inhalation, eight count retention और एट काउंट एक्सहेलेशन। अब आइए अगले राउंड के अभ्यास शुरू करते हैं। तो फिर से हमने <clears throat> इस तरीके से विष्णु मुद्रा या नासिका मुद्रा अडॉप्ट कर ली। सांस लिया अपनी राइट नॉस्ट्रल से, वन टू थ्री फोर।
दोनों नासिकाओं को बंद कर लिया, सांस को रोका। One two three four five six seven eight. Exhale left. One two three four five six seven eight. सांस ले लें अपनी राइट से, पूरक। बंद करें दोनों नासिकाओं को, कुंभक। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। सांस छोड़े अपनी लेफ्ट से। One two three four five six seven eight. तीन बार और। सांस लें राइट से, पूरक। सांस को रोकें, कुंभक, आंतर कुंभक। सांस को छोड़ दें अपनी लेफ्ट से, रेचक। दो बार और। Inhale right, one two three four. दोनों नासिकाओं को बंद करें, सांस को रोकें, सांस को छोड़ें अपनी लेफ्ट से। एक बार और। इनहेल राइट, बंद करें दोनों नासिकाओं को, सांस को रोकें। One two three four five six seven eight. सांस छोड़ दें अपनी लेफ्ट से। One two three four five six seven eight. अब अपने हाथ को घुटने के ऊपर ड्रॉप कर दें, आंखों को बंद रखें और अगले पाँच मिनट तक अपनी राइट नॉस्ट्रल से सांस लेना और लेफ्ट नॉस्ट्रल से सांस छोड़ना, इसके प्रभाव को, इसके इफेक्ट को जानें। पाँच मिनट शांति से बैठें। एक गलती और बहुत लोग करते हैं कि जब सांस लेंगे तो ऐसे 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 हाथ को बहुत मूव करते हैं, तो इस तरीके से हाथ को भी इतना मूव ना किया करें। दोस्तों, अगर आप मेरी निगरानी में रह के योग का अभ्यास करना चाहते हैं तो आप सभी का स्वागत है मेरी ऑनलाइन योगा क्लासेस में। इन ऑनलाइन योगा क्लासेस को जूम के माध्यम से सुबह सात बजे से आठ बजे कंडक्ट किया जाता है। सारे स्टूडेंट्स मेरी निगरानी में रह के योग का अभ्यास करते हैं। अगर आप बिगनर हैं, आपने पहले कभी भी योग का अभ्यास नहीं किया है तो घबराइए नहीं, हर एक प्रैक्टिस को मैं बहुत ही ज़्यादा आसान बनाती हूँ।
अगर आपको किसी भी तरीके की हेल्थ कंडीशन है, चाहे diabetes, thyroid, hypertension, high blood pressure, constipation की समस्या, P C O D, P C O S की समस्या, इनफर्टिलिटी की समस्या, अत्यधिक स्ट्रेस रहता है, रात में नींद नहीं आती, तो इन सारी हेल्थ कंडीशन में योग का अभ्यास करना आपके लिए बहुत लाभदायक होगा। और मेरे कई सारे स्टूडेंट्स जो मेरे साथ जुड़ के योग का अभ्यास करते हैं उनको इन हेल्थ कंडीशन से उभरने में बहुत ज़्यादा मदद मिली है। अगर आप ऑलरेडी योगा का अभ्यास करते हैं, योग प्रैक्टिस करते हैं, लेकिन आप अपनी प्रैक्टिस को और डीपन करना चाहते हैं और भी क्लैरिटी चाहते हैं, तो भी आप इन क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं। <clears throat> अगर आप इन क्लासेस को सुबह सात बजे से आठ बजे जूम के माध्यम से नहीं कनेक्ट कर पा रहे हैं, कोई बात नहीं, मैंने कुछ कोर्सेज डेवलप किए हैं, आप उन कोर्सेज को परचेज करके स्टेप बाय स्टेप कभी भी किसी भी वक्त कितनी भी बार भी इन वीडियोस को प्ले कीजिए और अपने कंफर्ट के हिसाब से अभ्यास कीजिए। जब आप इन कोर्सेज़ को कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको कोर्स के कंप्लीशन का सर्टिफिकेट भी मिलता है, जो आप वहीं से वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको इन क्लासेस और कोर्सेज़ के बारे में और भी जानकारी चाहिए तो मैं यहाँ पे अपनी वेबसाइट का लिंक जो है, वेबसाइट का लिंक तो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे मैं अपनी वेबसाइट शेयर कर रही हूँ W W W dot yoga with Shaheeda dot com. आप मेरी वेबसाइट विज़िट कर लें। अगर वेबसाइट नहीं विज़िट कर पा रहे हैं तो आप ये जो यहाँ पे ये व्हाट्सएप नंबर दिया है ना, इस व्हाट्सएप नंबर पर एक व्हाट्सएप कर दें ताकि आपको क्लास और कोर्स के बारे में सारी की सारी डिटेल भेज दी जाए। तो दोस्तों ये तो था suryabhedan pranayama का अभ्यास step by step. I hope मेरा जो छोटा सा प्रयास था वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद रहा होगा। अब आप इस प्राणायाम का अभ्यास आसानी से कर सकते हैं। मैंने आपको चीज़ें स्टेप बाय स्टेप सिखाई। अगर आप चाहते हैं आपके सजेस्ट किए हुए किसी टॉपिक पे मैं फ्यूचर में वीडियो बनाऊं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और कमेंट करके ये भी बताइएगा कि मेरी वीडियोस आपको कैसी लगती हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो के लिंक को कॉपी करके अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ खूब शेयर कीजिएगा। अपना ख्याल रखिए, अपने घर वालों का ख्याल रखिए और हर दिन निरंतर योग का अभ्यास करते रहिए। नमस्ते।